सोनिपत के रूची संस्थान में एक्स्टरनल प्रैक्टिकल एक्जामिनर पवन राठी ने रूची संस्थान की छात्रा के साथ अशलील वहवार किया चात्रों ने दी पुलिस को शिकायत चात्रा के साथ सेकडो चात्र पहुंचे सोनिपत सीटी थाना कतित रूप से पवन राठी ने चात्रा से अच्छे नंबर देने की एवेज में व्यक्तिकत रूप से शाम को संस्थान के बाहर कॉंडोम के साथ मिलने की बात कही थी महिला आयो की सदस्य है सोनिया अगरवाल ने बताया कि आरोपी शिक्षक के खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई की जाएगी बच्छे के पास इस चीज के पता सभूत भी है रिकॉरडिंग भी बता रही है इस चीज के इसके पास है तो यह मामला बेकॉय। अभी हमारे पस रंज्यान है हुई आए और इस्को अभी तप गीश करके हँ और इसके सक्त Сब्क्रिकार्वाई करें すтов क को देड Поej हो एक्षक सुनी आपने छात्रा की आप बीती आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं कि शिक्षा का क्या सतर हो चुका है और कितनी सरकारे सकते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया जरूर जाता है लेकिन सुना अपने इस छात्रा की जुवानी जिसमें साफ तोर पर कहा जा रहा है कि अच्छे नमबर चाहिए तो कॉंडम के साथ मिलना बाहर ऐसे में इस छात्रा ने अपना साहस नहीं खोया और कर दिया ऐसे शिक्षक का परदाफाश गनीमत रही महिला आयोग की सदस्या सोनिया अगरवाल भी वहाँ पर मौजूद थी बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ के नारे के बीच कितनी महफूज है हमारी बेटियां ये इस घटना से अंदाजा लगाया जा सकता है चात्राओं ने शिक्षक के खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई की मांकी है सोनिपत से के नाइन मिडिया के लिए उमेश भट की रिपोर्ट